दोस्तों Realme और एक धमा का कर दिया है Realme Narjo 30 लाँच करके मतलब क्या ही प्राइस रखा है बहुत चारे स्पेसिफिकेसन 12,000 में दे दिया है क्या ही बताऊं और जिस प्राइस में Realme Narjo 30 लाँच हुआ है उसी प्राइस के आज पास Redmi Note 10 भी आदा है और काफी दिनों से इसको मैं यूज कर रहा हूँ तो आज इस वीडियो में इन दोनों फोन के बीच डीटेल कमपरिजन करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा इन दोनों फोन से कौनसा फोन अब लोगों को खरितना चाहिए तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखना उसके पहले अगर अभी अब लोग तक हमरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये तो सबसे पहले सस्क्राइब करो और बिलेकिन बजने टाइम आल में जरूर क्लिक करना हम लोग क्वालिटी वीडियो रखते हैं सबसे पहले डीजाइन और बिल्ट क्वालिटी के बारे में बात करते हैं Redmi Note 10 के पास देखोगे बैकसेट की तरफ ग्लॉसी पैनेल दिया गिया है लेकिन इसका जो बिल्ट क्वालिटी है वो पॉली कार्बोनेट का है कोई भी मैट फिनिस बेगरा नहीं है इसके बज़े से जल्दी जल्दी क्रेचेस बेगरा आ जाता है तो मैं हमेशा दोस्तों बैक केस लगा कर रखता हूँ और आप लोगों को भी कहूंगा कि आप लोग बैक केस लगा कर इस फोन को रखना बरना क्रेचेस बेगरा बहुत जल्द आ जाता है रियल्मी नार्जो 30 में भी बैक साट की तरफ पॉलिकार्बनेट का बिल्ड क्वालिटी है ग्लॉसी पैनल बैगरा दिया है कैमेरा से नीची की तरफ एक लाइन आया है जिसके बज़े से लुक एक अलग लुक देता है और प्रेमियम जैसा लुक देता है यहां पे भी दोस्तों पॉलिकार्बनेट के बज़े से क्रेचेस बगरा बहुत जलता जाएगा तो मैं कहूंगा दोनों ही फोन में बैक केस लगा कर जरूर रखना दोनों फोन में से अगर मुझसे पूछोगे किसका डिजाइन अच्छा लग रहा है मैं दोस्तों कहूंगा रियल मिनार जो 30 गा डिस्प्ले के बारे में बात करा जाए रेड्मी नोट 10 में 6.43 इंच का फुल HD प्लास सूपर एमोलेट डिस्प्ले देखने को मिलता है काफी अच्छी बाद है निजे जो चैने सैड में जो बेजाल से ओ ठीक टाग है और मिडिल में पंचोल सिल्फी कैमेरा के साथ आता है सूपर एमोलेट डिस्प्ले के बज़े से वीडियो देखने का जो एक्स्पिरियेंस है ओ और भी बढ़िया होता है जो कालर बेगरा काफी अच्छी तरीकी से दोस्तों प्रोवाइट करता है और इसके डिस्प्ले में कॉर्णिंग कोरिला ग्लास 3 का प्रोडिक्सन भी दिया गिया है तो मैं कहूंगा बजार में बहुत सारे टेंपर ग्लास मिलता है ओ खरित कर लगा लेना ताकि आपका जो डिस्प्ले है ओ सही सलामत रहेगा और यहां पे 1100 निट्स ब्राइटनेस दिया है तो अगर आप आउट्डोर में यूज करोगे काफी अच्छी तरीके से देख पाऊगे और बहुत ब्राइट है मैं यूज कर रहा हूँ उसके बाद ही बता रहा हूँ बहुत जदा ब्राइट है उसी जगा में रियल मी नार्चो 30 में देखोगे 6.51 इंच को फुल HD प्लास IPS LCD पैनल देखने को मिलता है यहाँ पे दोस्तों AMOLED डिस्प्ले नहीं दिया गिया है निचे जो चाहिने सैड में जो बेजाल चाहिए ओ लगवक सेम है और यहाँ पे पंचोल सेलफी कैमेरा आता है साइड में, मेडिल में यहाँ पे नहीं दिया गिया है और यहाँ पे एमोलेट डिस्पले नहीं दिया है इसके बज़े से 90 आर्च का रिफ्रेस रेड मिलता है और यहाँ पे 580 nits brightness दिया है तो अगर आप outdoor में यूज़ करोगे यहाँ पे भी कोई भी तकलिप नहीं होगा लगवग दोनों ही phone में दोस्तों सेम brightness बेगरा देखने को मिल जाएगा बहुत जल्द phone हमारे पास आएगा और detail में दोस्तों दोनों को side by side comparison करूँगा camera, gaming बेगरा, सब कुछ detail में करूँगा तो उसके लिए जरूर इंतेशा करना यह जो मैं comparison कर रहा हूँ यह specification के basis में कर रहा हूँ लेकिन अगला जो comparison आएगा ओ दोस्तों performance के उपर आएगा मतलब सब कुछ overall performance camera बेगरा देखने के बाद ही ओ comparison लेकर आऊँगा तो उसके लिए थोड़ा रुकिएगा अभी चलिए performance के बारे में बात करते हैं Realme Nargo 30 में काफी powerful और काफी trending वाला processor दिया गिया है Mediatek का Helio G95 chipset काफी powerful chipset है मतलब killer processor है इस phone के उपर इस phone के उपर नहीं इस processor के उपर मैंने बहुत ज़दा PUBG टेस्ट किया हूँ और क्या ही बताओ इतना smooth चलता है क्या ही बताओ इसके बारे में दोस्तों मैं कोई भी comment नहीं करूँगा अच्छा चलता है और आप सभी लोगों को बता है इस processor के उपर बहुत सारे phone आ चुका है बहुत अच्छा performance है और उसी जगा में Redmi Note 10 में Qualcomm Snapdragon 678 chipset मिलता है AVTTAC chipset है लेकिन G95 ज़सा powerful नहीं है मैं आप लोगों को एक चीज बता दू बहुत जल्द हमारे gaming channel में दोनों phone के उपर gaming comparison आएगा वहाँ पर सब कुछ clear कर दूँगा लेकिन अभी भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ G95 काफी powerful है और वो gaming के लिए है Redmi Note 10 का processor अच्छा है मैं यह नहीं कह रहा हूँ के processor बेकार है processor अच्छा है लेकिन इससे अच्छा है G95 मैं ओ बताने का कोसिस कर रहा हूँ performance में साब साब उइनार रहेगा Realme Narjo 30 अब लोगों को कहला करा है comment box में चैरूरी बताना दोनों ही phone में same variant आता है 4GB 64GB और 6GB 128GB दोनों ही phone में LPDDR4X RAM आता है तो कोई भी तकलिप नहीं होगा RAM बेगरा या RAM management बेगरा सही सही काम करेगा दोनों ही phone में 5000 इमिज का बैटरी देखने को मिलता है और 5000 इमिज का बैटरी काफी powerful होता है Realme में 30W का fast charger है और उसी जगा में Redmi Note 10 में 33W का fast charger है मैं आप लोगों को बदा दू कोई भी फरक नहीं है 65 मिनिट में full charge हो जाएगा लेकिन मैं आप लोगों को बदा दू full charge होने के लिए दोनों ही phone में एक गांटा 10-15 मिनिट लग जाएगा तो यह आप लोग ध्यान में रखना बहुत जल्द दोनों phone के बीच charging test comparison भी ले कर आऊँगा तो उसके लिए ज़रूरी इन देजार करना दोनों ही phone में side mountain finger print sensor है dedicated sim slot है दोनों ही phone में दोनों ही phone में दोस्तो outbox android 11 मिलता है realme में realme का custom UI मिलता है और redmi में mu 12 मिलता है जो की redmi का custom UI है चलिए दोस्तो camera के और redmi note 10 में वेक्सरट की तरब quad camera setup है 48 megapixel का primary sensor 8 megapixel का ultrawide 2 megapixel का macro 2 megapixel का depth 13 megapixel का selfie camera मिलता है उसी जगा में realme narjo 30 में triple camera setup मिलता है 48 megapixel का primary 2 megapixel का macro 2 megapixel का depth और 16 megapixel का selfie camera मिलता है realme में एक minus point है कि यहाँ पे ultrawide sensor नहीं दिया है जो की देना चाहिए था realme में plus point ए है यहाँ पे video stabilization दिया गिया है जिसके बज़े से video सेख बेगरा नहीं आएगा तो phone आने दो दोनों phone को side by side दोस्तों मैं camera comparison करके बताऊंगा किसका camera अच्छा है मुझे लगता है कही ना कहीं दोस्तो realme का camera थोड़ा beta हो सकता है ऐसा मुझे लग रहा है फोन आने दो उसके बाद ही पता चलेगा प्राइस के पास देखोगे Redmi Note 10 का जो प्राइस है 4GB, 64GB पहले 12,000 में मिलता था लेकिन अभी दोस्तो 12,500 रुपीस प्राइस हो चुका है Amazon के उपर मिलता है 6GB, 128GB दोस्तो 14,500 रुपीस में मिलता है Realme Narjo 30 का जो प्राइस है 4GB, 64GB, 12,500 है लेकिन अगर आप फास्ट सेल में खरीते हो तो 500 रुपीस डिसकाउंट मिल जाएगा मतलब 12,000 में मिलेगा उपर से अगर आपके पास HDFC और 61,000 का क्रेडिट काड है मतलब फिलिप काड, 61,000 क्रेडिट काड है दोनों ही फोन अपने जगा में किलार है, दोनों फोन में से किसी भी स्मार्ट फोन ले साकते हो अगर आप लोग Realme Lovers हो अगर आप लोग ज़्यादा गेम बेकरा खिलना चाहते हो तो दोस्तो Realme के पास देख साकते हो अगर आप Redmi Lovers हो या दोस्तो आप ज़्यादा वीडियो बेकरा देखना पसंद करते हो ज़्यादा गेम बेकरा नहीं किलते हो ज़्यादा मुवी बेकरा देखना पसंद करते हो तो दोस्तो Realme के पास देख साकते हो तो दोनों फोन अपने जगा में किलार है दोनों फोन में से किसी भी स्मार्टफोन वाई कर चाकते हो दोनों फोन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्टिप्समें दिया हूँ और यह था मेरा अनिस्ट अभी भी कोई भी डाउट है तो कमेंड बॉक्स में बता देना सारे डाउट क्लियार कर दूँँगा और अगर अब लोग चाहते हो के जल्दी-जल्दी में रिप्लाई दू तो अब लोग इंस्टाग्रम में भी दस्तो मैसेज कर साकते हो तो इता वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और सब्सक्राइब करके बिले लाइकन बज़ेने टाइम जरू क्लिक करना इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अंगले फ्रेस वीडियो में तब तक मच्चा आते रहो